North east के राज्य सिक्किम में आज़ादी के बाद पहली बार रेल पहुंचने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 फरवरी को यानी कि आज वर्चुअली सिक्किम के पहले Railway Station रेंगपो का शिलान्यास करेंगे। इसके अलावा पीएम मोदी 550 अमृत Railway Station की भी आधारशिला रखेंगे। गौरतलब है कि सिक्किम में अभी तक कोई Railway Station नहीं है। सिक्किम जाने के लिए अभी तक निकटतम Railway Station पश्चिम बंगाल का जलपाईगुड़ी सिलीगुड़ी है। rangpo railway station का काम 3 चरणों में पूरा कर लिया गया है। पहले फेज में सिवॉक से रेंगपो तक, दूसरा चरण रेंगपो से गैंगटॉक तक और तीसरे चरण में गैंगटॉक से नाथुला तक स्टेशन तैयार किया गया। रेल लाइन परियोजना सिवॉक रेंगपो की स्वीकृति साल 2022 में दी गई थी। लगभग 45 किलोमीटर की कुल लंबाई में लगभग 38 किलोमीटर की सुरंगों से 2 किलोमीटर पुलों पर और लगभग 5 किलोमीटर लंबाई स्टेशन यार्डों की ओपन कटिंग और फिलिंग में है। ज्यादा जानकारी देते हुए इस Railway Station के प्रोजेक्ट डायरेक्टर मोहिंदर सिंह ने क्या कुछ बताया, सुनिए।
सेवक स्टेशन हमारा सिलीगुड़ी से अलीपुरद्वार गुवाहाटी वाला जो असम रेल लिंक प्रोजेक्ट का अलाइनमेंट है उसमें सेवक स्टेशन पड़ता है। एग्जिस्टिंग स्टेशन 26 किलोमीटर दूर सिलीगुड़ी जंक्शन से है। और हमारा यहाँ पे अभी 3 लाइन का स्टेशन था, वे साइड स्टेशन था। इसमें इस प्रोजेक्ट के आने से इस स्टेशन का अभी हमने अपग्रेडेशन कर रहे हैं। इसमें और 5 लाइन बिछा रहे हैं, 4 प्लेटफॉर्म हो जाएंगे, फुट ओवर ब्रिज है, नया बिल्डिंग बनाया है हमने। सेवक rangpo प्रोजेक्ट हमारा 45 किलोमीटर लंबा प्रोजेक्ट है। इसमें से 3.5 किलोमीटर सिक्किम में पड़ता है, बाकी 41.5 किलोमीटर वेस्ट बंगाल में पड़ता है। इसमें 14 टनल है। टनल का पूरा लंबाई हमारा 39 किलोमीटर के करीब है। उसमें से 35.5 किलोमीटर के करीब टनल का खुदाई हो चुका है और 10.5 किलोमीटर के करीब हम टनल का लाइनिंग कंप्लीट कर दिए हैं। और ट्रैक बिछाने का काम अगले महीने से हम चालू कर रहे हैं। और इसके साथ साथ हमारा जो 8 टनल में खुदाई कंप्लीट भी हो चुका है। और मेजर ब्रिज जो हमारे 13 मेजर ब्रिज हैं, 9 माइनर ब्रिज पड़ते हैं, उन ब्रिज का सबका फाउंडेशन कंप्लीट हो चुका है। सब स्ट्रक्चर भी 12 ब्रिज का कंप्लीट हो गया, गर्डर लगाने का काम 3 ब्रिज में कंप्लीट हो गया हमारा। बाकी ब्रिज में काम चल रहा है। हम लोग इस दिसंबर 24 तक ब्रिज का काम कंप्लीट कर लेंगे।
आपको बता दें, सिवॉक रेंगपो प्रस्तावित लाइन में 14 सुरंगें हैं, जिनमें 5.5 किलोमीटर की लंबी सुरंग है और सबसे छोटी सुरंग 538 मीटर की है। रेलवे लाइन पर सिवॉक और रेंगपो सहित 5 स्टेशनों के निर्माण की योजना है। 4 स्टेशनों को खुले क्रॉसिंग स्टेशन जैसे सिवॉक, रियांग, मैली और रेंगपो और एक भूमितल हॉल्ट स्टेशन तीस्ता बाजार बनाने का प्रस्ताव है। पूर्वोत्तर क्षेत्र के 8 राज्यों में से रेल नेटवर्क संपर्क अब 7 राज्यों में उपलब्ध है। इस परियोजना की कुल लागत लगभग 21,520 करोड़ रुपए है। आज प्रधानमंत्री इसके अलावा 1500 रोड ओवरब्रिज और अंडरपास का शिलान्यास, उद्घाटन और राष्ट्र को समर्पित भी करेंगे। ऐसी ही तमाम बड़ी जानकारियों के लिए देखते रहिए PunjabKesari.com और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।